नमस्कार, वृश्चिक राशि शनि की साढ़ेसाती अंतिम चरण में चल रही है और ऊपर से शनि के साथ केतु महाराज आकर बैठ चुके हैं, जो कि 24 जनवरी 2020 तक बैठे रहेंगे एक साथ ही, जब तक कि आपके ऊपर से शनि की साढ़ेसाती खत्म नहीं हो जाती। तो ये स्थिति आपके जीवन में क्या प्रभाव लेकर आ रही है, ये हम आपको बतलाने की कोशिश करेंगे। शनि और केतु की युति आपके धन भाव पर है। हालाँकि धन दौलत मान सम्मान के लिए ये स्थिति बहुत अच्छा है, धन आता रहेगा और यहाँ पर केतु देव आकस्मिक धन लाभ कराएँगे, विदेश से धन लाभ कराएँगे। लेकिन आपको आपके आँख, कान, नाक, गले में तकलीफ रह सकती है, यानी सर के ऊपर वाले हिस्से में, गले से ऊपर वाले हिस्से में तकलीफ दिख रही है, परिवार में तकलीफ हो सकती है। तो इन चीज़ों से आपको बचना होगा। रोज शाम में शनि चालीसा का एक बार पाठ करें या फिर शनि के मंत्रों का जप करें। साथ ही साथ केतु के लिए रोज नहाने के बाद केसर या हल्दी का तिलक जरूर लगाइए खुद को। अगर बात करें राहु की, तो अष्टम भाव में राहु उच्च का होकर रहेंगे और वैसे भी अष्टम भाव में बुरे ग्रह अच्छा फल देते हैं, फिर यहाँ पर कोई खतरे वाली बात तो है नहीं। और brischicrashi में बृहस्पति का गोचर रहेगा, जिसके कारण आपको बहुत जबरदस्त लाभ मिलता रहेगा। इस समय अगर आप एक पुखराज धारण करें या फिर हल्दी की गांठ, पीली हल्दी की सूखी हो या गीली हो कोई बात नहीं, पीली हल्दी की गांठ बृहस्पतिवार के दिन सुबह के समय शुक्ल पक्ष में पीले कपड़े में आप लपेटकर अपने पर्स में, पॉकेट में रख सकते हैं, या फिर पीले धागे में गले में या बाह में धारण करें, या उसके स्थान पर अगर आप पुखराज पहनना चाहते हैं तो बहुत अच्छा है, पहन सकते हैं। किसी ज्योतिष का सलाह ले लें तो और भी अच्छा है, लेकिन हल्दी की गांठ धारण करने के लिए सलाह की आवश्यकता नहीं है। हाँ, एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर आप मोटापा से ग्रस्त हैं तो हल्दी धारण ना करें, ऐसे आप पहन सकते हैं। तो दोस्तों, हम फिर मिलेंगे। हर हर महादेव।